हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं यूनिट फोर्थ का, यूनिट फर्स्ट का चौथा टॉपिक और लास्ट टॉपिक, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर जो कंटेंट दे रखा है वो है hygiene एंड health, यानी किस तरीके से hygiene रिलेटेड है health से, किस तरीके से अफेक्ट health है। उसके बाद हमें पढ़ना है personal hygiene and health care avoidable habits. ये दो टॉपिक से पढ़नी है। तो चलिए, काफ़ी छोटा सा टॉपिक से काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं और जानते हैं hygiene है क्या। फ्रेंड्स, hygiene एक ग्रीक टर्म से लिया गया है, जो कि ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है, हाइजिया से, जिसका मतलब होता है गुडनेस ऑफ health, यानी हमारे health के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या चीज़ अच्छी है। डब्ल्यू एच ओ ने इसे डिफाइन किया है, refer to condition that and parties practice that are use to maintain health and prevent the spread of disease. मतलब एक ऐसा कंडीशन है, एक ऐसा स्टेप है, एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें कि हम क्या कर सकते हैं कि अपने आप को मेंटेन कर सकते हैं, हेल्दी क्लीन रख सकते हैं, जिसके वजह से क्या होगा, हम डिजीज़ के स्प्रीड को, मतलब उसके फैलने की प्रोसेस को, प्रक्रिया को कम कर सकते हैं। Physical hygiene means continuity of physical health, मतलब हमारे जो फिजिकल होते हैं उस, उसके हमारे खुद को मेंटेन रखना फिजिकली, मेंटली और इकोनॉमिकली। hygiene को एक डिफाइन किया गया अलग, अलग तरीके से बात करें तो hygiene is define as science and art. ये एक साइंस है और आर्ट भी है जो कि रिलेट करता है protection and promotion of good health, यानी खुद को मेंटेन रखना, खुद को health को मेंटेन रखने के लिए कोई सा भी स्टेप लेना, वो सारी चीज़ें आती है इसी के अंदर। इसकी बात करें तो इसे टोटल तीन भागों में डिफाइन किया गया है, पर्सनल hygiene, कम्युनिटी और industrial hygiene. ये तीन टाइप की होती है। पर्सनल hygiene की बात करें तो personal hygiene can be define as keeping the body clean, हमारे शरीर को साफ रखना, क्लीन रखना, ये आती है पर्सनल hygiene के अंदर। उसके बाद आती है cleanliness is a broad term. Cleanliness को एक बहुत बड़ा टर्म है। Encompasses a person particularly characterize, अगर कोई पर्सन क्लीन है तो उसे कैरेक्टराइज किया गया है, उसको मेंटेन करने के लिए हमें क्या क्या चीज़ करना चाहिए, वो सारी चीज़ें, जैसे बाथिंग रेगुलरली, ठीक, wash your hand, cut your nails, change clothes regularly, brushing teeth, washing scalp, hair removal, exercise, balance diet, regular sleep and exercise, ये सारी चीज़ें आती है हमारे क्लीननेस में, जो कि मैं रिलेटेड है हमारे पर्सनल hygiene से। तो उसको अगर बात आ जाए पर्सनल hygiene को मेंटेन करने के लिए क्या क्या चीज़ हमें करना चाहिए, तो ये सारे दस फैक्टर्स है, दस पॉइंट है जो कि करना ज़रूरी होता है। प्रिंसिपल की बात करें तो पर्सनल hygiene का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो है health practice directly affect person. Health का प्रैक्टिस मतलब जो इसका मेन सिद्धांत है hygiene का, जो कि पर्सन का क्या हो, mental, physical and social health का प्रैक्टिस डायरेक्टली अफेक्ट करती है। Protecting body from micro organism through good health habits, good health habits के थ्रू हमारे क्या होती है, बॉडी को प्रोटेक्ट करना, किससे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। उसके बाद आती है प्रैक्टिस गुड hygiene, हमारे अच्छे hygiene के लिए प्रैक्टिस करना है। Prevent cross contamination, cross contamination को रोकना। ऑब्जेक्टिव, किस उद्देश्य से इसे लाया गया, आखिर क्या वजह थी, तो इसके लिए था इम्प्रूव लाइफ क्वालिटी, हमारे लाइफ का जो क्वालिटी है उसको बढ़ाने के लिए, उसके इम्प्रूवमेंट के लिए ये पर्सनल hygiene को लाया गया है, health से रिलेट किया गया। To defend own self from sickness, और नेक्स्ट इसका टॉपिक है टू इम्प्रूव health, हमारे health को इम्प्रूव करने के लिए। बेनिफिट्स, इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आ जाती है इसका, तो बेनिफिट्स की बात करें तो contribution to the atmosphere and environmental protection, improvement of immune system, various disease and control, ये सारे इसके क्या होंगे बेनिफिट्स है, आप देख सकते हैं खुद से इसके बेनिफिट्स को। और उसके बाद सेकेंड टर्म थी health. Health जो है उसे डिफाइन किया गया है, डब्ल्यू एच ओ ने उसे डिफाइन किया है, एक ऐसा स्टेट है जिसमें आदमी क्या हो, कम्प्लीटली फिजिकली, मेंटल और सोशली वेल हो, ठीक ना। वो फिजिकल तरीके से मतलब शारीरिक रूप से भी फिट हो, मानसिक रूप से भी फिट हो और सोशल समाज में उसका बिहेवियर भी क्या हो, फिट हो, तो उसे health किया गया। और and not just the absence of disease, और उससे ना, ना कि बल्कि अगर डिजीज का एब्सेंस, हम किसी को कहते हैं कि ये पर्सन हेल्दी है, मतलब ज़रूरी नहीं कि वो हेल्दी है इसका मतलब उसमें कोई बीमारी नहीं है। हेल्दी होने का पूरा जो डिफाइन किया गया मेन प्रॉपर डेफिनेशन है फिजिकल, मेंटल और सोशली वेल होना ही चाहिए, साथ में डिजीज को भी नहीं होना हेल्दी कहलाता है। टाइप्स की बात करें तो ये दो टाइप की होती है, फिजिकल, फिजिकल health के अंदर आप देख सकते हैं फ्री फ्रॉम इलनेस, कोई पर्सन बीमार नहीं होना चाहिए, कोई इंजर्ड नहीं होना चाहिए। हम मेंटेन, हम मेंटेन कैसे करें फिजिकल health को, तो रेगुलर एक्सरसाइज करना चाहिए, हमें प्रॉपर डाइट लेनी चाहिए, फूड न्यूट्रिएंट्स लेनी चाहिए, एडिक्वेट फिजिकल रेस्ट भी हमारी ज़रूरी है फिजिकल एक्टिविटी के लिए। ऐसा नहीं हो कि दिन दिन भर काम करते रहे, काम करके हाथ पैर तोड़ ले, ऐसा नहीं करना चाहिए। दूसरा है मेंटल health. मेंटल health मतलब मानसिक रूप से कोई इंसान फिट कैसे हो सकता है। तो मेंटल health जो है वो डिपेंड करता है feeling on safety and security, making significant communication to the community, हमारे कम्युनिटी से एक सिग्निफिकेंट महत्वपूर्ण कम्युनिकेशन बना के रखना चाहिए, बात विचार समाज में बना के रखना चाहिए। उससे क्या होता है कि हमारे मेंटल health पे काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट डालती है। नेक्स्ट जो है उसका वो है एडप्ट द डिफ़िकल्टी. डिफ़िकल्टी को स्वीकारना चाहिए, ऐसा नहीं कि परेशान हो जाए और उसे छोड़ के भाग जाए। स्टेइंग पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए, जो कि मेंटल हेल्थ के फैक्ट में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस डालती है। दूसरा है हेल्पिंग अदर, मतलब किसी को अगर आपकी हेल्प की ज़रूरी हो तो उसे हेल्प करना चाहिए। और कुछ ऐसे हैबिट्स है जिसे कि अवॉइड करके इंसान काफ़ी खुश रह सकता है, काफ़ी हेल्दी रह सकता है और उसका मेंटली भी फिट रहेगा। जैसे ईटिंग एट रॉन्ग डेस्क, हम गलत जगह पे खाना नहीं खाना चाहिए, नॉट फ्लशिंग टू टॉयलेट में फ्लश नहीं करना, ये सारे अवॉइड किए हुए हैं। नाखून खाते हैं कुछ लोग, जैसे होती है leaving the dirty dish around a public location, किसी हम पब्लिक लोकेशन पे आराम से खड़ा हो गए, पान चबा रहे हैं, थूक रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों को क्या करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। Sneezing and not covering mouth with tissue, जब हमें छींक आती है तो आराम से दोनों हाथ फैला के सर को ऊपर करके छींकते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें नहीं करना चाहिए, ठीक ना। यूजिंग डर्टी स्पून, गंदा स्पून से हम खा रहे हैं, ब्रशिंग करते नहीं हैं क्योंकि हाथी जैसा जानवर करता ही नहीं है तो इंसान क्या करे भाई। तो ये सारी चीज़ों को हमें अवॉइड करने से हमारी हेल्थ मेंटेन होती है। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो का फर्स्ट यूनिट का फोर टॉपिक हो गया कंप्लीट। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video, thank you.